ये बहुत अच्छी बात है। खैर।
अलकनंदा रिवर और ये है होली भागीरथी रिवर। हाँ जी, किवें हो जी सारे, सत श्री अकाल, नमस्कार, welcome back to my channel, welcome back to another vlog. तो भाई सबसे पहले आप सभी को thank you करना चाहूंगा दिल से, क्योंकि आप सभी ने भाई धमाका मचा दिया, मजा आ गया। क्योंकि कुछ प्रॉब्लम आ गई थी मेरे चैनल पे जो बहुत मुश्किल से सॉल्व हुई है, मोनेटाइजेशन का इशू आ चुका था। अगर आपने मेरे को Instagram पे फॉलो नहीं किया तो आपको नहीं पता होगा, पूरा डिटेल मैंने आपको बताया था। एनीवेज, उसी खुशी में मैं लेकर आ चुका हूं आपके लिए एक ऐसी सीरीज जो आपने YouTube की हिस्ट्री में, मैं कहता हूं वादा कर सकता हूं आपने कहीं नहीं देखी होगी, क्योंकि आज हम करने जा रहे हैं बारह jyotirlinga और तीन धाम साथ में तिरुपति बालाजी के दर्शन, पूरी यात्रा करेंगे, वो भी ट्रेन से। सही सुना आपने भाई साहब, आप सोच रहे हो कि ट्रेन से कैसे करेंगे, इस सीरीज में देखते रहना। ऐसी ट्रेन में यात्रा करने वाले हैं, अठारह दिन बारह हजार किलोमीटर, बारह सौ जने साथ में ट्रैवल करेंगे, बारह jyotirlinga, कमाल की चीज आने वाली है। और उसके लिए मैं आ चुका हूँ Yog Nagari railway station, Yog Nagari Rishikesh railway station पे। ये नए वाला रेलवे स्टेशन है, यहाँ पर दो रेलवे स्टेशन है, मैं आपको बताता हूँ। और आज हम जाएंगे पहले श्री Kedarnath dham, जहाँ पर आपको पता है उत्तराखंड में, देवभूमि उत्तराखंड में आ चुके हैं। एक बार हो जाए हर हर महादेव, क्या बात है, दिल प्रसन्न होने वाला है। और इस सीरीज को पूरा एंजॉय करना है, I am damn sure. मैं तो चाहूंगा एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट लिख दो हर हर महादेव, और मजा आएगा। सावन का महीना चल रहा है और ऐसी सीरीज मैं चाहता था काफी टाइम से भी मैं कवर करूं और आप सबको दिखाऊं। इतनी ज्यादा गर्मी हो रही है ना अभी यहाँ पर, बट चलते हैं पीछे हमारा टेम्पो ट्रैवलर आ चुका है। यहाँ से हम जाएंगे, कहाँ पर जा रहे हैं जी?
गुप्त काशी।
गुप्त काशी जा रहे हैं। वहां से हम चौपर से जाएंगे केदारनाथ जी धाम, वहां पर दर्शन करके आएंगे। पहला जो jyotirlinga है वो यहाँ पर है, उसके बाद ट्रेन से हम रवाना होंगे, सारे jyotirlinga करके आएंगे। चलिए चलते हैं और करते हैं इस धमाकेदार जर्नी नहीं सीरीज की शुरुआत। तो देख लो अंदर आ गया हूँ मैं, और यहाँ पर चलेंगे आगे ना एक रूम बनाया हुआ है जहाँ पर हमारा सारा लगेज रखा जाएगा, एक्स्ट्रा लगेज। वो मैं आपको बताता हूँ क्यों हम यहाँ पर लगेज रख रहे हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, पहले हम जा रहे हैं केदारनाथ जी, वहाँ पर दर्शन करके आएंगे, क्योंकि आपको पता है यहीं से शुरुआत की है हमने देवभूमि उत्तराखंड से, तो पहला jyotirlinga तो यहीं पर ही है और वो ट्रेन से तो जा ही नहीं सकते, आपको पता ही है। बाकी सारे jyotirlinga जो हम जाएंगे सारी ट्रेन से होकर ही जाएंगे। जब ट्रेन आएगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। चलते हैं, लगेज रख के आते हैं। इन्होंने स्पेशल यहाँ पर रूम बनाया है जहाँ पर हम अपना एक्सेस लगेज, जो हमारा एक्स्ट्रा लगेज है वो यहाँ पर पीछे रखा जाएगा सेफली। थोड़ा सा लगेज हमारे को अलाउड किया गया है ऊपर लेकर जाने के लिए। ऐसे मेरा मन था कि मैं ना इस ट्रिप पे तीन धाम और बारह jyotirlinga साथ में तिरुपति बालाजी भी हम जा रहे हैं दर्शन करने के लिए।
सिर्फ मेरा एक धाम रह जाएगा, वो है बद्रीनाथ जी। तो वहाँ पर मेरा प्लान तो था, देखते हैं अगर हो पाएगा इस ट्रिप के एंड पे हम बद्रीनाथ जी भी दर्शन करके आएंगे, ट्राई करेंगे, अगर बुलावा आएगा तो भाई जरूर से जाएंगे। तो देख लो हम वेट कर रहे हैं अभी यहाँ पर, अभी लॉक खुलेगा, बट उतने में मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, ये बारह jyotirlinga है, लेकिन इसमें तीन धाम है जो इसमें नहीं लिखे हुए। तीन धाम भी हम जाएंगे। फर्स्ट हम जा रहे हैं श्री केदारनाथ जी jyotirlinga जो उत्तराखंड में है। बाकी आगे आगे देखते रहना, इस सीरीज में आपको पूरा अच्छे से घुमाएंगे, दर्शन करवाएंगे। अभी वेट कर रहे हैं, जैसे अभी गेट ओपन होता है। वन एट
कितने पेजेस है?
दो बैगेज जी। तो यहाँ पर देख लो सबका लगेज रखा हुआ है, तो हम भी अपना लगेज यहीं पर रख के जा रहे हैं। यहाँ पर व्यू चेक करो आप भाई, स्टेशन हो तो ऐसी जगह पे हो, चारों तरफ आपको पहाड़ खूबसूरती देखने को मिलेगी। ये है भाई देवभूमि उत्तराखंड, मजा बहुत आने वाला है। और मैं आपको बता देता हूँ इस सीरीज में मैं ट्राई करूंगा जितने ज्यादा एपिसोड हो, लेकिन फालतू में नहीं खींचेंगे, आपको ऐसा कंटेंट दूंगा। एक बार मेरे पे अगर आपको ट्रस्ट है ना तो you will love it. मुझे पता है, मुझे विश्वास है, बाबा जी का आशीर्वाद रहेगा तो भाई अच्छे से आपको कवर करके दिखाऊंगा, मजा आएगा। और मैं बताता हूँ हम किन के साथ जा रहे हैं, हम जा रहे हैं morari bapu जी के साथ। आपको पता ही होगा महाराज जी हैं और काफी ज्यादा मतलब लोग उनको मानते हैं, और हमें भी इस चीज में शामिल होने का मौका मिला, इस यात्रा में शामिल होने का मौका मिला, और वर्चुअली आप सबको दिखाने के लिए हम रेडी हो चुके हैं। तो चलते हैं अंदर और करते हैं, निकलते हैं यहाँ से फटाफट से। देख लो ये है हमारी टेम्पू ट्रैवलर, और हमने अपना जो लगेज अंदर रखा है, बाकी लगेज हमारा हमने अंदर यहाँ पर रख दिया है, थोड़ा बहुत जो लगेज है। टाइम देख लो ढाई बज चुके हैं और फाइनली निकल चुके हैं हम रेलवे स्टेशन से। ठीक है जी, अब हम जा रहे हैं गुप्त काशी, देखते हैं कितना टाइम लगता है, जैसा भी होगा। और यहाँ पर से आपको बढ़िया नज़ारे भी देखने को मिलेंगे। भाई वेदर चेक करो आप, इधर तो धूप है लेकिन उस पहाड़ी पे देखो बिल्कुल भी धूप नहीं है। और क्या जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं ना, एक नंबर वेदर होता जा रहा है, मज़ा आएगा। आगे देखते हैं कैसा रहता है वो पहाड़ी देखो ऊपर। हम ऋषिकेश से गुप्तकाशी जा रहे हैं और टेम्पो ट्रैवलर में टोटल किलोमीटर कवर करेंगे हम दो सौ दस या दो सौ बीस किलोमीटर। और वेदर भाई अब जाके थोड़ा सा ठीक लगने लगा है, बिल्कुल भीग चुके हैं, इतनी ज़्यादा गर्मी है ना यहाँ पर। वैसे मैंने सोचा था कि वेदर अच्छा होगा, बट नहीं, अभी वेदर तो नहीं है, ऊपर भी गर्मी है आज। बाकी देखते हैं, let's see देखते हैं। आज वहीं रुकने वाले हैं हम और कल हम फ्लाई करेंगे, मतलब फ्लाई कह रहा हूँ, हेलीकॉप्टर से जाएंगे दर्शन करने के लिए। तो ये वीडियो पूरा आपको दिखाऊंगा, आगे देखते रहना, दर्शन करवाऊंगा। हाँ जी, तो अभी हम रुके हैं देवप्रयाग से ऑलमोस्ट छः किलोमीटर पहले। थोड़ा सा टाइम देख लो, साढ़े चार हो चुके हैं। टी ब्रेक लिया है, बाकी कुछ लोग यहाँ पर खाना खा रहे हैं। ये कॉमन है गाड़ी में, बताया तो हमारे साथ काफ़ी मीडिया के लोग भी चल रहे हैं और हमारे साथ ट्रैवल कर रहे हैं हमारे भाई जी डोलेश भाई, कैसे हो?
भाई एकदम फर्स्ट क्लास।
आज ही मुंबई से फ्लाइट लेके आए, मुंबई में एकदम झमाझम ऑरेंज अलर्ट, और यहाँ हालत पैंतीस डिग्री सेल्सियस भाई साहब।
जमाजम बारिश, मतलब इतना तो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि भी इतनी गर्मी होगी। और लगता है शायद हमें थोड़ा सा ऊपर जाकर मतलब ज्यादा जैकेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस हिसाब से तो नहीं पड़ेगी।
बट बट करंटली ये कि हम वैसे भी थोड़ी बहुत हाइट पर हैं, ऑल्टीट्यूड पे हैं, यहाँ होना चाहिए था बट नहीं।
हाइट पे हैं,
बट बट टीम का मैसेज आया कि केदारनाथ में अभी हेलीकॉप्टर यात्रा जी
नहीं कुछ भी नहीं है। है हेलीकॉप्टर बंद होगी सर्विस, क्योंकि वहाँ पर वेदर, वहाँ का कुछ भी नहीं पता वेदर कब खराब हो जाए।
यस,
और यहाँ पर वो होटल पता नहीं कौन सा है, बस दो मिनट के लिए कह रहे थे रुकेंगे, लेकिन दो मिनट नहीं बीस मिनट हो जाएगा।
एक है जहां हम रुक जाए वही होटल,
<laughs> वही होटल है, यहाँ पर लस्सी पी रहे हैं भाई जी, मौज करो, नहीं नहीं मौज भी कर दी है।
लस्सी चल रही, खाओ पियो और सो जाओ और सो जाओ
बाकी यहाँ पर संगम रहेगा, ट्राई करेंगे अगर रोक के आपको मैं संगम दिखाऊंगा।
जी।
अंदर बैठे हुए हैं देख लो, ऐसा कुछ बना हुआ है। और हमने यहाँ पर मैगी मंगवाई है, आपको पता है पहाड़ों में आए हैं तो मैगी खाना तो बनता है। साथ में एसके है, एसके कैसा टेस्ट,
ठीक है, टाइम पास
टाइम पास है। एक्चुअली हमने ना बॉइल्ड टाइप ही मंगवाई है, कोई मसाला नहीं डलवाया। अब अब प्लेन मैगी ही मंगवाई है क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी नहीं खा रहे हम अभी।
प्लेन में गया।
तो चलिए खा लेते हैं, फिर आपको देवप्रयाग का संगम दिखाते हैं। हाँ जी, तो पहुंच चुके हैं जी, गाड़ी यहाँ पर साइड पे लगी है। और जिस चीज़ को मैं दिखाना चाहता था वो पल आ चुका है। देख लो ये है संगम, और यहाँ पर ये वाली जो रिवर देख रहे हो ना, ये है अलकनंदा रिवर और ये है होली भागीरथी रिवर, दोनों मिलकर बन रही हैं गंगा जी। लेकिन अभी जो इसका कलर है ना, वैसे तो ब्लू रहता है, लेकिन बारिशें ज़्यादा हो रही हैं ऊपर ना, तो थोड़ा सा मडी कलर हो गया दोनों का। बट यार देख रहे हो कितना सुंदर लग रहा है नज़ारा, बहुत ही खूबसूरत है। ये पूरा है देवप्रयाग, और नीचे भी लोग जाते हैं बट अभी तो नहीं जा रहे हैं, ज़्यादा रश नहीं लग रहा। तो ये पॉइंट हो गया, यहाँ पर ही सारे लोग रोकते हैं। तो भाई यहाँ पर ना लैंडस्लाइड हुआ हुआ है, देखो बड़ा ज़बरदस्त, बहुत मुश्किल से अभी इन्होंने रोड खाली की है। लो ये ना टनल है इधर, जो अभी करम ट्रैक के लिए, चार धाम के लिए बनाई जा रही है ना ट्रैक, तो उस साइड पे बन रहा है उधर देखो। बाकी रोड थोड़ा सा खराब हो चुका है, बीच बीच में अपने को लैंडस्लाइड भी देखने को मिल रहा है, बट व्यू बहुत ही शानदार है इस टाइम। अब जाके थोड़ा सा वेदर ठीक हुआ है, पहले तो बहुत गर्मी थी बीच में जी। तो अभी हम पहुंच चुके हैं रुद्रप्रयाग में, और यहाँ पर भी संगम है और बहुत ही खूबसूरत, मैं आपको दिखाता हूँ। नीचे आरती भी हो रही है, कितने हम लकी हैं ना। और यहाँ पर कौन कौन सी रिवर का, होली रिवर का संगम होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देख लो ये संगम है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, सामने आरती हो रही है देखो। तो ये है रुद्रप्रयाग संगम, और वो अलकनंदा रिवर ही है, और ये है मंदाकिनी रिवर। देखो कितना खूबसूरत है। और ये जो आगे जा रही है ना, ये अलकनंदा रिवर ही है, मतलब दोनों को मिला के अलकनंदा रिवर ही बनती है। हमारा होटल पंद्रह किलोमीटर पड़ा है, बट ये रोड पूरा ही खराब है, मतलब जिग जैग जिग जैग, और साथ में पूरा ही टूटा हुआ है देखो।
तो अभी फ़िलहाल Update दे देता हूँ। हमारी ये टेम्पो ट्रेवलर यहीं पर रुकी हुई है गुप्त काशी में। तो अभी ना आगे थोड़ा सा मतलब कह रहे हैं लैंडस्लाइड्स हो रही हैं और थोड़े से पत्थर गिर रहे हैं ऊपर से, तो रोक लिया है। अभी कह रहे हैं बुकिंग दिखाओ, पूरी डिटेल दिखाओ, तभी आपको आगे जाने देंगे। और वो भी अगर रोड क्लियर होगा तो। रात के अभी ऑलरेडी नौ बज चुके हैं, यहाँ से आधा घंटा दिखा रहा है, नौ किलोमीटर पड़ा है। फाइनली जाकर पहुंच चुके हैं। टाइम देख लो, ग्यारह बजने वाले हैं रात के। वहां से एक डेढ़ घंटे बाद हमें छोड़ा गया। मैं आपको थोड़ा ब्रीफ कर देता हूँ। एक्चुअली ना देखो, मेरे को बोलना नहीं चाहिए बट बहुत गलत कर रहे हैं वो। कोई लैंडस्लाइड नहीं था, कोई कुछ भी नहीं था, ऐसी फेक बोला गया था। क्योंकि वो चाह रहे थे वहीं पर होटल्स बुक, वहां पे बहुत सारे होटल हैं, तो वो सोच रहे थे कि यहीं पर रुकवाएंगे सबको। काफियों को रोक रोक के कह रहे आगे नहीं जाने देंगे, बुकिंग दिखाओ। बहुत मुश्किल से हमने बुकिंग आईडी दिखाई, सब नाम पता नोट किया। वह उनकी बात ये मेरे को ठीक लगी, कह रहे थे अगर कुछ हो जाएगा तो फिर आपकी जिम्मेवारी है वो है। तो हमने सब कुछ पता किया, कहते ठीक है आप जाओ अगर आपकी बुकिंग है, ऑलरेडी पेड था ये सारा कुछ। और आपको रूम टूर कराया था। होटल का नेम क्या है? ला फ्यूली, ला फ्यूली रिजॉर्ट है, होटल नहीं रिजॉर्ट है। तो देख लो ऐसा कुछ रूम है। और ठीक है, यहाँ पर एंटर करेंगे तो ये हो गया अपना एक्स्ट्रा मैट्रेस लगवाया, तीन जने हम, ये हो गया डबल बेड। तो ऐसा कुछ डिसेंट रूम है आप कह सकते हैं। यहाँ पर अपना बैठ सकते हैं, कर्टन्स लगे हुए हैं, लेकिन पंखा यहाँ पर आपको एसी नहीं मिलेगा। थोड़ा वेदर ऐसे रहता है, मे बी अभी थोड़ा सा मुझे तो ऐसा लग रहा है गर्म ही है बाहर, मतलब डिसेंट सा है, ऐसा नहीं है वेदर ठंड हो रही है, ठंड नहीं है। और इधर आएंगे तो कबर्ड हो गया इधर, एंड this side ये है वॉशरूम। अरे वॉशरूम की सीट तो यहाँ पड़ी है <laughs> तो ये वॉशरूम की सीट इधर टूट गई है शायद। और ये हो गया मिरर, बैंड बजी हुई है बिल्कुल बैंड, थक चुके हैं यार नॉन स्टॉप, आपको पता है ऑलमोस्ट डेढ़ बजे निकले थे और अब टाइम देख लो ग्यारह बजने वाले हैं। चलो बाकी तो क्लीन है रूम, तो क्लीन है, ऐसा नहीं कह सकते। वॉशरूम भी अच्छा है काफी। वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। तो भाई रात में जब आए थे और फटाफट से आके डिनर किया और रेस्ट किया, क्योंकि आपको पता है रेस्ट जरूरी था, क्योंकि हमें सुबह रेडी होना था। सिक्स सिक्सटीन हो चुके हैं सुबह के मॉर्निंग के। और ऐसा व्यू, एक बार मैं आपको व्यू दिखाता हूँ तो देख लो, इतना ज़बरदस्त व्यू आ रहा है इस रिजॉर्ट से। यहाँ पर आपको बादल नजर आ रहे होंगे, सामने पहाड़ ही पहाड़, और उधर एक वाटरफॉल है, आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखो, बेहद ही खूबसूरत प्रॉपर्टी है। अब नीचे चलते हैं, यहाँ पर इनका रेस्टोरेंट है, टी कॉफ़ी के लिए बोला हुआ है। और जो बताया जा रहा है हमें जाना है यहाँ पर फाटा में बिल्कुल पास में ही है पवन हंस का जो हेलीपैड है, वहाँ पर सात बजे के नियर अबाउट हमें पहुँचना है। देखते हैं, अभी वेदर तो बिल्कुल क्लियर है, तो कह रहे हैं फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेसिस पे भेजा जाएगा ऊपर, और प्रायोरिटी पे गया वो सारी डिटेल्स। तो चलिए फटाफट से टी कॉफी अगर मिलता तो लेते हैं कुछ, वैसे मेरा तो मन नहीं है। ये सर सही कह रहे हो, हाँ ये आगे ना जाए, यही काम खराब करेगा यार। अभी तो देखो क्लियर था, अभी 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 सर क्लिप रिकॉर्ड किया मैंने, दो मिनट हुए हैं। और यहाँ पर देख लो वापस से पूरा वेदर, इसकी वजह से कल भी हेलीकॉप्टर रुक गए थे। ये पूरा मतलब कोहरा टाइप आ जाता है, बादल ही है सारे। तो अभी ब्रेकफास्ट कर लिया। ब्रेकफास्ट में देखो लाइट सा मिला था, क्योंकि जो टाइमिंग है वो साढ़े सात के बाद है। तो टी थी और साथ में ब्रेड बटर था, वो ले लिया। अब चलते हैं, गाड़ी हमारी रेडी है, क्योंकि सात बजे हमें वहाँ पे पहुँचना है। और ये देखो भाई साहब कल रात से पूरा प्रेशर, और ये होता है नेचुरल वाटर, पी भी लो भाई, इतना प्योर होता है ना। हमने रात में यहीं से पानी पिया था, बहुत ठंडा है। और देख लो ऐसा कुछ है, ऊपर सारे रूम्स हैं, ये पार्किंग है, ये रही हमारी गाड़ी। चलिए जी निकल चुके हैं, देख लो टाइम सिक्स फिफ्टी टू और जा रहे हैं। आपको बताया था फाटा यहाँ पर है और पवन हंस का हेलीपैड है, तो वहीं पर जा रहे हैं, बिल्कुल नियरेस्ट है, ज़्यादा दूर नहीं है।
वायरल हुआ ना बंदे का, किसी का तो हुआ सारे हेलीकॉप्टर सामने।
आगे जी चलो हेलीपैड पे। देख लो यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं और जितनी भी गाड़ियाँ आप देख रहे हो ना ऑलमोस्ट सारी इसी ट्रिप की हैं, आगे हो पीछे हो, उधर बसेस भी खड़ी हैं। तो ये देख लो लिखा है ना श्री राम कथा, तो यहाँ पर है, सारे लोग रुके हैं, काफ़ी लोग इधर भी रुके हुए थे। और I guess इधर से हमें ऊपर जाना होगा हेलीपैड के लिए। ये है टिकट प्राइस, यहाँ पर लिखा हुआ ना पवन हंस। और अगर फाटा केदारनाथ जी फाटा जाएंगे आना जाना तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ एक साइड का है, टू सेवन फाइव ज़ीरो। और आपको जैसे मैंने बताया था अस्सी के जी से ज़्यादा होगा तो आपको डेढ़ सौ रुपये पर के जी देना पड़ेगा, अगर आपका वेट भी अस्सी के जी से ज़्यादा होगा तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और लगेज आएंगे दो के जी से ज़्यादा आप लेकर नहीं जा सकते। अब जो भी होगा देखेंगे, पे करना पड़ेगा तो करेंगे। देखो ये सब लोग हमारे साथ ट्रैवल कर रहे हैं, मैंने आपको बताया था ना, मतलब बारह सौ लोग हैं और यहाँ पर इतने लोग यहाँ पर ही खड़े हैं, सब हमारे लोग ही हैं। तो ठीक है, अभी जैसे टिकट्स आती है वैसे नंबर आता है। हाँ जी तो भाई टिकट्स का नंबर चेक हो चुका है, वेट हो चुका है और वेट हमारा थोड़ा सा एक्सेस था तो डेढ़ सौ रुपये पर के हिसाब से वो पे हो जाएगा। बाकी ऊपर देखो वेटिंग रूम है, अभी हमारा नंबर अगली बार आएगा शायद, एक बारी तो जा रहे हैं साथ, I guess पाँच लोग जाते हैं ना एसके, पाँच लोग जाते हैं एक बारी में। हाँ तो एक बारी में यार चार से पाँच लोग जाते हैं, तो देखते हैं कब हमारा नंबर आता है। जो देख रहे हो ना हेलीकॉप्टर जा रहे हैं, ये जो आगे है ना I guess गुप्त काशी में भी हेलीपैड है तो वहाँ का है वो, लेकिन जो हमारा वो चला गया, उधर है हमारा हेलीपैड। हमारे को बोर्डिंग पास है तो ये मिला है हमारे को और यहाँ पर हमें वेट करना है, बट ठीक है जितना अलाउड होगा वो आपको दिखा देंगे।
महादेव
हर हर महादेव, हर हर महादेव जी पहुंच चुके हैं जी केदारनाथ जी, हर हर महादेव। और यहाँ पर देख लो कितना अच्छा लग रहा है, वहीं पर हमारा टेम्पल है और यहाँ पर ही हेलीपैड है। बहुत अच्छा लगा यार, ऑलमोस्ट आठ आठ मिनट की राइड थी बट यार लंबा राइड है यार। मैंने वहाँ भी गया था वैष्णो देवी, वहाँ तो इतना टाइम नहीं लगा था, कान एक बार बंद हो गए हैं, लेकिन मज़ा आ गया यार पूरा, बहुत बढ़िया यार। ठंडा मौसम हो गया यार, बहुत खुश हूँ मैं। जिस चीज़ का मेरा पता नहीं कितने टाइम से मैं वेट कर रहा था कि बाबा जी मेरे को बुलाएं और फाइनली बुला लिया यार। मतलब सबकी, आप सबकी ब्लेसिंग्स और बाबा जी की कृपा से हम पहुंच चुके हैं। यहाँ का व्यू देखो आप, सामने देख रहे हो आप, कितना सुंदर लग रहा है यार।
इसके आगे कुछ भी नहीं है, मैं सच बता रहा हूँ, इसके आगे कुछ भी नहीं है। ये हो गया यहाँ का पैड, अब हेलीपैड बना हुआ इधर ही जी। तो वहाँ से हम जा रहे हैं मंदिर की तरफ और वहीं पर हमारे होटल्स हैं। एक होटल नहीं है, बहुत सारे होटल है और साढ़े ग्यारह हज़ार फीट पे हैं। भैया आपको कैसा लग रहा है?
बस बहुत मजा आ रहा है यार, बहुत मजा।
मज़ा आ रहा है? चौपर की राइड कैसी लगी?
चौपर की राइड बहुत मस्त लगी, मजा आ गया।
मज़ा आ गया है, लेकिन थोड़ा अमेजिंग है, थोड़ा सांस चढ़ रहा है यहाँ पे ना, क्योंकि हम ना एक्चुअली नीचे थे, फिर गर्मी में रहे, अब वेदर यहाँ चेंज हो गया है।
नौ मिनट की राइड है लेकिन अमेजिंग। यस, फिर ऊपर और वेदर चेंज है।
ऊपर बर्फ़ है, ऊपर देखो ना कितनी अच्छी बर्फ़ लग रही है। बाकी चलते हैं होटल, देखते हैं कौन सा हमें होटल मिला है। सो, वहाँ से ना ऑलमोस्ट एक डेढ़ किलोमीटर जा रहे हैं, वहीं पर ही हमारा होटल है। देख लो जी सामने टेम्पल और यहीं पर हमारा होटल है आगे। ये होटल है हमारा, ठीक है जी। यहाँ पर बस ऐसे ही होटल होते हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, बेटर है, आराम से बैठते हैं अपना। आ चुके हैं रूम में लगेज रख दिया और आ चुके हैं यहाँ पर मंदिर एरिया में और दर्शन करके आते हैं। अंदर तो फोटोग्राफी अलाउड नहीं है, बट यहाँ पर फोटोग्राफी सब लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर सकते हैं। एक बार आपको मैं यहाँ का नज़ारा दिखाता हूँ, फिर चलते हैं फटाफट से दर्शन करके आते हैं। पर सारे लोग अपना विभूति लगा रहे हैं बाबा जी से और यहाँ पर मतलब शूट कर रहे हैं, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना कोई रोक रहा, सब देख भी रहे हैं और कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो यहाँ पुलिस वाले भी हैं और लेकिन अंदर नहीं कर सकते अलाउड, सारे लोग कर रहे हैं। बहुत अच्छा है वेदर, फिर से देखो थोड़ा खराब हो गया, सही टाइम पे हम आ गए हैं, चौपर फिर बंद हो गए हैं। देखो भाई वेदर।
आपका बहुत बड़ा मैंने आप यूट्यूब वीडियो बनाते हो ना, तो आपकी देखी थी मैंने ट्रेन वाली जर्नी, और वही आपको देखा मैंने लगा दूसरा कौन है।
हाँ हाँ, अरे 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 thank you, अरे अरे thank you so much, thank you thank you. यहाँ पर अपने भाई मिले, क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं आप?
क्रिश पंजवानी, कोल्हापुर गांधीनगर महाराष्ट्र से
अरे क्या बात है, दर्शन करे?
दर्शन कर लिया, अभी हो गया है, फिर ऊपर भीमशिला से फिर एक फोटो।
अरे अरे क्या बात है, हम भी जाए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। दर्शन करके आ चुके हैं और मैं कहता हूँ बहुत लकी हैं, अंदर तक दर्शन करके आए। ये देख लो यहाँ पर टेम्पल है और अंदर तक जाने दिया। पीछे एसके एसके सच बता कैसा रहा?
अरे बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा रहा अंदर तक।
और आप लकी हो क्योंकि पिछली बार मैं आया था तो अंदर से दर्शन नहीं हुए थे, इस बार मत्था टेक के आए हैं।
हाँ देख लो बहुत आज अंदर अच्छे शिवलिंग तक जो मतलब हिस्ट्री बताते हैं एक बार आपको।
हाँ।
एक बार यहाँ पर देख लो जल आ रहा है तो एक बार जल लेते चलो। बर्फ और पी के तो ऐसे लग रहा है पीता रहो, मतलब कह रहे हैं, मतलब क्या बताऊँ यार, बहुत अच्छा लग रहा है। धन्यवाद भगवान जी का। चलते हैं, आओ आगे से एक बार दिखाते हैं।
जय
तीसरा नेत्र बनावे बाबा।
केदारनाथ सबको सुखी और समर्थ बनाए, आरोग्य प्रदान करे और भगवान सबको सनातनी और धार्मिक बनाए।
दर्शन कर रहे हैं। और हम आपको बता देते हैं एक चीज़, यहाँ पर शूट अलाउड है, यहाँ पर पुलिस वाले भी कोई रोक नहीं रहा है, तो इस पे आप हमें कोट ना करना।
हाँ हाँ, अभी तो अभी तो है।
यहाँ पर हम शूट के लिए आए थे और अंदर अलाउड नहीं है, हाँ बिल्कुल भी नहीं है, किसी मंदिर में वो नहीं दिखाए, लेकिन सब जनता यहाँ पर कर रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ, अंदर तो है ना, वो होता ही नहीं, किसी मंदिर में नहीं होता है।
कैसे हुए दर्शन?
बहुत अच्छी है इस बार तो मैं मानूंगा कि बाबा ने अपने पास बुलाया, मत्था टेका टेकने को मिला मेरे को, पिछली बार नहीं मिला था।
बहुत मजा आ गया यार। ओह क्या बात है।
आप बहुत लकी हो कि बाबा।
और अच्छा, और यहाँ पर ये पूरा देख लो, हमने बसंत लगवाई और बड़ा अच्छा लगा।
हाँ जी, बिल्कुल बसंत लगवा ली।
और मैं बता दूं, हमारा वहाँ पर पंडाल भी लगा हुआ है, जैसे हम यात्रा पे आए वहाँ पर आज कथा भी करेंगे, बट वो आपको देखने को मिलेगा अगले वीडियो में, अगले पार्ट में, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है और मैं नहीं चाहता आपको किसी चीज़ से बोर करूं।
हाँ, कथा भी करें अगले पार्ट में। बिल्कुल
थोड़ा सा दिखाएंगे, देखो क्वालिटी कंटेंट देखना है, मैं क्वांटिटी पे काम नहीं करूंगा, क्वालिटी पे काम करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलो आज की वीडियो को यहीं पर रखते हैं। ब्लॉग पसंद है तो लाइक जरूर करना, एक बार कमेंट सेक्शन में क्या लिखना है, हर महादेव जरूर लिख देना।
हर हर महादेव।
और वीडियो देखो कहाँ पर एंड कर रहे हैं, मंदिर के बिल्कुल पास में। अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना अगर आप आओ, और चैनल पे और भाई का चैनल जरूर से देख लेना, इसके हमसफर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना।
बहुत बढ़िया काम कर रहा है भाई, करा करो सपोर्ट, अगर आपको अच्छा लगता है किसी को तो सपोर्ट किया करो।
बिल्कुल बिल्कुल।
बस मैं तो इतना कहूँगा, जिस किसी का भी कंटेंट अच्छा लगे सपोर्ट किया करो। चलो आपको मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद एंड एक बार हो जाए हर हर महादेव।
हर हर महादेव।